नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं जिनके पेट पर तिल होते हैं। सभी के शरीर पर तिल तो होते ही हैं दोस्तों, कुछ तिल ऐसे होते हैं जो जन्मजात होते हैं, लेकिन कुछ समय के साथ हमारे शरीर पर आते जाते हैं। समुद्र शास्त्र के अनुसार कहा जाता है कि तिल है उनका अलग अलग महत्व होता है। अगर आपकी नाभि के ऊपरी हिस्से पर तिल होना व्यक्ति को खाने पीने का बहुत ही शौकीन होता है। इसलिए आज की वीडियो में हम जानेंगे अगर पेट पर तिल होता है तो वे व्यक्ति कैसे होते हैं। कर्म और भाग्य दोनों साथ साथ चलते हैं दोस्तों। मेहनत कभी बेकार नहीं जाती है, उनका फल ज़रूर मिलता है, मगर कहते हैं कि हो सकता है थोड़ा टाइम लग जाए। किस्मत हमारा जब भी साथ देती है, हमारा ज़रूर उसका फल प्राप्त होता है हमें। हाँ, हो सकता है कि कई बार हमें टाइम ज़्यादा लग जाए। हमारे भाग्य की रेखाओं का जैसे हमारे जीवन पर प्रभाव होता है, उसी तरह हमारे भाग्यशाली होने के संकेत हमारे शरीर पर पाए जाने वाले तिल है वो भी देते हैं। शास्त्र के मुताबिक ये हमारे भविष्य और चरित्र के बारे में बहुत कुछ दर्शाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जान रहे हैं कि हमारे शरीर पर यानी पेट पर तिल होते हैं, उनका क्या मतलब होता है, वो हमारे लिए कितने शुभ होते हैं या कितने अशुभ होते हैं। वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, पूरा नहीं देखेंगे आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा कि इसमें मैंने क्या बताया है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जिन लोगों के पेट पर तिल होते हैं, यानी जिन महिलाओं के पेट पर तिल होते हैं, वे महिलाएं कैसी होती है। जिन महिलाओं के पेट पर तिल होते हैं उसे अच्छा पति और अच्छी संतान प्राप्त होती है दोस्तों। ये इसी के साथ इनकी संतान है वो हमेशा इनके साथ चलने वाली होती है, कभी भी अपने माता पिता को अकेला नहीं छोड़ती है, अपने माता पिता के अनुसार ही चलती है। दूसरी बात, ये जिन महिलाओं के पेट पर तिल होते हैं वे महिला खाने की तो बहुत ही शौकीन होती है और खाना अलग अलग तरह का अच्छा अच्छा खाना पसंद करती है। इसी के साथ इन लोगों को, इन महिलाओं को धन संपत्ति बहुत अधिक मात्रा में प्राप्त होती है। ये अगर किसी भी क्षेत्र में या किसी भी कार्य में काम करना चाहती है, वर्क करना चाहती है, कोई भी जॉब करना चाहती है, उन्हें जॉब हर हाल में मिलकर ही रहता है। अब हम बात करते हैं जिन पुरुषों के पेट पर तिल होते हैं वे पुरुष कैसे होते हैं। तो दोस्तों, इन पुरुषों को हमेशा जीवन में कामयाबी मिलती है और ये हमेशा समाज में अपना नाम कमाते हैं। वो पैसे कमाने में से ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं अपना नाम कमाने में। और दोस्तों, मान लीजिए जिनका नाम कमाया गया वो पैसे अपने आप ही कमाए गए। इन्हें मेहनत करने से कोई भी नहीं रोक सकता और इनकी मेहनत है ये ऊंचाइयों तक पहुंचाती है। इन्हें हमेशा इनका साथ देती है इनकी किस्मत। ये हर कार्य में अपना सफलता प्राप्त करते हैं। उम्मीद है दोस्तों कि आज का वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकॉन साथ में ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही छोटे-छोटे वीडियो डेली शेयर किए जाते हैं और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। साथ में बेल आइकॉन और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।